नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, प्रस्तुत हथेली है और अगर हम इस हथेली को देखते हैं तो वर्तमान समय में जो आपका शुक्र ग्रह है वो प्रबल स्थिति में यहाँ पे बैठे हुए हैं इस साल में और सड़सठवें साल तक, दो साल तक और ये इसी स्थिति में रहेंगे। आपका जो निम्न मंगल का क्षेत्र है थोड़ा सा उलझन की स्थिति जीवन में देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और थोड़ा सा कन्फ्यूजन की स्थिति भी यहाँ देता हुआ दिखाई दे रहा है और पराक्रम में, कॉन्फिडेंस लेवल में थोड़ा कमी यहाँ पे महसूस कराता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका बृहस्पति का ग्रह वर्तमान समय में ठीक ठाक अवस्था में है, सुंदर अवस्था में है, मान और प्रतिष्ठा और धन भाव में बैठे हुए हैं। आपका शनि भी अच्छी अवस्था में, लाभप्रद अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। सूर्य की अगर बात करें, सूर्य भी अच्छी अवस्था में दिखाई पड़ रहे हैं और आपका बुध आपके व्यक्तित्व को और आपकी पर्सनालिटी को निखारता हुआ, भौतिक सुख सुविधाओं को दर्शाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऊपरी मंगल थोड़ा सा व्यक्ति के अंदर क्रोधी स्वभाव और चिड़चिड़ा स्वभाव जो है रख सकता है, लेकिन पराक्रम की दृष्टि से ऊपरी मंगल अच्छे भाव में यहाँ पे बैठा हुआ दिखाई पड़ रहा है। चंद्रमा आपका जो है चिंतातुर भाव में यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है और जब ये पर्वत इस तरह से हो, चंद्रमा इस तरह से हो, फिर यहाँ मंगल का प्राबल्य आता हुआ दिखाई दे रहा है। मन एक ही दिशा में चला जाएगा और एक ही दिशा में सोचता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मानसिक रूप से थोड़ी अस्त व्यस्तता ये लाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और सही दृष्टि से अगर हम देखते हैं इसको तो आपका मन थोड़ा सा गड़बड़ या चिंतातुर रह सकता है अभी दो साल तक। जो मानसिक चिंता है, जो मन के अंदर दबी हुई चिंता है, वो सड़सठवें साल तक रह सकती है और सड़सठवें साल में कहीं ना कहीं से रास्ता यहाँ पे दिखता हुआ दिख रहा है। वैसे ही अगर हम आपकी जीवन की रेखा को देखते हैं तो आपकी जीवन की रेखा इस तरह से यहाँ से आती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे एक त्रिकोण बन रहा है पैंसठ से लेके सत्तर वर्ष की आयु के बीच में। इस बीच में आपको अच्छी खबर मिल सकती है और कहीं ना कहीं अचल संपत्ति का बहुत बड़ा लाभ आपके जीवन में निश्चित ही यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और साथ में अगर आपके हम केतु पर्वत पे देखते हैं तो केतु पर्वत पे इस तरह से जो है एक सुंदर मछली का चिन्ह बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सत्तरवें वर्ष में, पैंसठ से सत्तर के बीच में कभी भी जो है आपको एक विदेश यात्रा का बहुत सुंदर जो है मौका यहाँ पे निश्चित तौर पे मिलेगा। ये आपका शायद क्वेश्चन भी था। और ये केतु क्षेत्र पे होने के कारण धार्मिक प्रवृत्ति की ओर आपको ले जा रहा है, क्रिएटिव बना रहा है। दूसरा, कहीं ना कहीं पैतृक संपत्ति का लाभ भी दिलाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अपने इन्वेस्ट किए हुए पैसों से आपको सत्तरवें वर्ष में निश्चित तौर पे बहुत बड़े लाभ की ओर ये ले जा रहा है। अचानक धन की प्राप्ति भी करता हुआ ये दिखाई दे रहा है। साथ में धार्मिक प्रवृत्ति की ओर भी ले जाता हुआ यहाँ पे ये मछली का चिन्ह दिखाता जा रहा है। हाँ, थोड़ा उस टाइम धार्मिकता की ओर आएंगे, लेकिन थोड़ा सा जो है उतार चढ़ाव ज़्यादा यहाँ पे जीवन में दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें आपकी शुक्र की, तो शुक्र पे जो ये वर्टिकल लाइनें हैं आपकी कार्य के प्रति जुझारूपन यहाँ पे बताता हुआ आ रहा है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कार्य के प्रति जुझारूपन भी जो है आपका बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। शुक्र यहाँ पे थोड़ा सा बली अवस्था में है और यहाँ पे जो है चंद्रमा थोड़ा सा निम्न अवस्था में है। दोनों ग्रह जो है थोड़ा सा जीवन काल में परेशानियां दे रहे हैं। देखो, शुक्र अच्छी चीज़ भी दे रहा है और थोड़ी सी जो है नेगेटिविटी भी यहाँ पे देता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छी चीज़ में ये आपको जो है, जो आपका व्यक्तित्व रहने वाला है बहुत अच्छा रहने वाला है। भौतिक सुख सुविधाएं अच्छी रहेंगी, नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा और परिवार का भी बहुत अच्छा जो है सहयोग आपको मिलता रहेगा, साथ आपको मिलता रहेगा और परिवार का सुख भी आपको जो है यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और जिस तरह से ये रेखा है, थोड़ी सी अगर बात करें हम उतार चढ़ाव तो है और स्थिरता तो दिखाई दे रही है, लेकिन साथ में आप परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पण की भाव रखे हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे। सेहत साथ में ही देखिएगा, ये शुक्र जो है परिवार से संबंध भी रखता है और मन से संबंध रखता है हमारा चंद्रमा। तो शुक्र और चंद्रमा थोड़ा विपरीत स्थिति में आपके जीवन में दिखाई दे रहे हैं। चंद्रमा की वजह से थोड़ा मन गड़बड़ रह सकता है, मानसिक परेशानी रह सकती है और थोड़ा भावुकता जो है ज़्यादा आपके अंदर जो है यहाँ पे दिखाई दे रही है।
इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मन थोड़ा अच्छा नहीं रह सकता है और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। इसलिए अगर मन सही नहीं होगा तो कभी कभार जो है पेट भी जो है सही नहीं रह सकता है। चंद्रमा यहाँ पे निगेटिव अवस्था में दिखाई दे रहा है तो थोड़ा सा नींद आने में दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। और वहीं शुक्र इस तरह से बलीय अवस्था में ज़्यादा होता है तो थोड़ा मानसिक परेशानी ये भी देता है, थोड़ा किसी न किसी रूप में, और ये परिवार का कारक होता है। तो किसी संबंधी के कारण या बच्चों के कारण हल्के रूप में दो साल तक, करीबन एक से डेढ़ या दो साल तक जो है निश्चित तौर पे थोड़ा मानसिक तनाव ज़्यादा रहेगा। किसी के प्रति जो है चिंता, दबी हुई चिंता जो है मन में बनी रहेगी। लेकिन आने वाले आगे समय में अगर हम बात करें, पैंसठ से सत्तर यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन सड़सठवें वर्ष में निश्चित तौर पे कोई अच्छी खुशखबरी परिवार की तरफ से आएगी और जो आपकी वर्षों से जो चिंता लगी हुई थी वो चिंता कहीं ना कहीं जो है उस चिंता का निवारण हो जाएगा और निश्चित तौर पे हो जाएगा। और दूसरी बात मैं कहता हूँ, जब हम हथेली देखते हैं तो आपके हाथ में शुक्र पर्वत को देख के, आपकी हृदय रेखा को देख के आपके और आपके परिवार के बारे में बताया जा सकता है। लेकिन परिवार के बच्चों का करियर कैसा होगा, उनका दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, उनका जीवन कैसा रहेगा, उन्हीं के हाथ देख के जो है ये चीज़ बताई जा सकती है। आपकी हथेली देख के केवल ये बताया जा सकता है कि आपको परिवार का सुख मिलेगा या नहीं मिलेगा। दूसरी बात देखिएगा, आपकी हथेली में जो भाग्य की लकीर है इस तरह से चंद्रमा से जाती हुई और शनि पर्वत पर पहुंच रही है, ये अच्छी है। ऐसा व्यक्ति या तो उच्च अधिकारी होता है या व्यापार के क्षेत्र में चले जाता है, व्यापारी होता है। साथ में बहुत सारी रेखाएं यहाँ पे राहु की रेखाएं काटती हुई इसको नजर आ रही है। आपकी हथेली में पैसा तो अच्छा खासा आता है, लेकिन साथ साथ में जो है वर्तमान समय में और तकरीबन दो सालों तक संघर्ष जो है यथावत रूप में दिखाई दे रहा है। संघर्ष यथावत रूप में आएगा, पैसे तो हथेली में आएंगे, मगर जिस तरह से सेविंग होनी चाहिए थी उस तरह से सेविंग यहाँ पे दिखाई नहीं दे रही है। हाँ, वहीं अगर बात करें लक्ष्मी धन के रूप में, तो धन का जो आप देखोगे भाग्य रेखा यहाँ से सीधी तरह से जा रही है, यहाँ पे एक त्रिकोण भी बनता हुआ साफ दिखाई दे रहा है। पैंसठवें वर्ष से धन के रूप में बरकत आपके हाथ हथेली में दिखाई दे रही है और जो आजीवन तक चलती हुई दिख रही है। और सड़सठवें वर्ष में अच्छी खुशी कोई आपको जीवन में मिलेगी और जो बहुत पहले से चिंतातुर शरीर है उसको राहत मिलने की बहुत बड़ी उम्मीद यहाँ पे दिखाई दे रही है। पैतृक संपत्ति की भी प्राप्ति होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं आर्थिक दृष्टि से, संघर्ष की दृष्टि से छुटकारा मिलता हुआ पैंसठवें वर्ष से यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
और जब भी जो है शनि पर्वत पर त्रिभुज बनता है, त्रिकोण बनता है और भाग्य रेखा पे बनता है, तो व्यक्ति को जो है पैतृक संपत्ति का लाभ होता है। साथ में शनि का इस पे प्रभाव पड़ता है, तो ये जो रहस्यमय विद्याएं होते हैं, ज्योतिष होता है, धार्मिक कोई रहस्यमय चीज़ें होती हैं, उनमें व्यक्ति का मन ज़्यादा जाता है या अध्यात्म की जो शक्ति होती है, अध्यात्म की और व्यक्ति ज़्यादा मुड़ता है और इनकी जो भक्ति होती है वो अलग तरह की होती है, एक खोजनुमा होती है, एक वैज्ञानिक किस्म की होती है और अध्यात्म पे की व्यक्ति बहुत अच्छा जो है प्रगति कर लेते हैं। ये आपकी हथेली यहाँ पे बताती हुई नज़र आ रही है। साथ में अगर हम देखें जो आपकी हृदय रेखा है यहाँ पे काफ़ी लंबी फैल सी रही है, थोड़ा सा रिश्तों के प्रति से थोड़ा सा जो है मानसिक परेशानी चल रही है, लेकिन आपका सड़सठ वर्ष से जो है आगे जो हृदय रेखा है वो बड़ी साफ सुथरी दिखाई दे रही है। जो आपके परिवार से जो चिंता थी उसका यहाँ पे निर्वहन होता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके बाद चिंता जो है मिटती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर हम बात करें आपकी हथेली में यही इस रेखा के, तो यहाँ से जो है ऊपरी मंगल से कहीं ना कहीं एक रेखा, राहु की रेखा हृदय रेखा पे जो है जाती हुई दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं आने वाले समय में परिवार संबंधी चिंता तो मिट सकती है, लेकिन दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा कहीं ना कहीं अड़चनों का सामना आपको करना पड़ सकता है। दाम्पत्य जीवन को, जीवन के लिए जो है आपको मंगल की पूजा जरूरी करना है। जीवन काल में मंगल की, शुक्र की और चंद्रमा का आपको उपाय जरूर करना है। अगर इनका उपाय आप कर लेते हैं तो आगे आने वाले पैंसठवें साल से जो आपका जीवन है वो यथावत रूप से बहुत सुंदर चलने वाला है, चाहे आर्थिक दृष्टि से हो, मानसिक दृष्टि से हो, शारीरिक दृष्टि से हो। वहीं हम अगर बात करते हैं आपकी जीवन रेखा की, जीवन रेखा यहाँ पे पैंसठ से और सत्तर के बीच में अचल संपत्ति का लाभ तो दिला रहा है। साथ साथ में थोड़ा सा मोड़ ऐसा आएगा कि व्यक्ति अध्यात्म की ओर ज़्यादा रुचि लेना लगेगा और कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति को अच्छी यात्रा का भी जो है अपने जीवन काल में मौका मिलेगा। और जो जीवन में आपका संघर्ष चल रहा है किसी न किसी रूप में, वो थोड़ा सा छटता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। वहीं आपकी अगर हम मस्तिष्क रेखा देखें तो मस्तिष्क रेखा चंद्रमा से मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और वर्तमान समय में चंद्रमा कमजोर स्थिति में है, थोड़ा सा कहीं ना कहीं चिंतातुर स्वभाव रहने वाला है। हाँ, लेकिन चंद्रमा आपका यात्रा का कारक भी है, तो जीवन में यात्रा का भी फल आपको निश्चित तौर पे जो है मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन थोड़ा सा मानसिक परेशानी, पेट संबंधी परेशानी या थोड़ा सा मानसिक परेशानी ये चीज़ रह सकती है। इसके लिए थोड़ा सा जो है उपाय करना बहुत ज़रूरी है। और शुक्र संबंधी परेशानी तो मानसिक परेशानी होती है और पेट संबंधी परेशानी आपको घर कर सकती है। वहीं अगर हम देखें हृदय रेखा पे चंद्रमा ये बृहस्पति का यहाँ पे प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, आदर्शवादी जीवन आपका रहने वाला है और दृढ़ निश्चयी आप यहाँ पे बने हुए दिखाई दे रहे हैं। और जीवन में बहुत सारी रेखाएं यहाँ पे हैं, तो कहीं ना कहीं जो है वर्तमान समय में दो सालों तक संघर्षों का आपको सामना जरूर करना पड़ेगा। लेकिन सड़सठवें साल से जो है परिस्थितियाँ आपके अनुकूल आती हुई यहाँ पे दिखाई देती हुई नजर आ रहे हैं। और वहीं हम देख रहे हैं आपकी जो उंगलियों का झुकाव है कहीं ना कहीं अनामिका की ओर यहाँ पे दिखाई दे रही है। और जब भी सूर्य की ओर, सूर्य पर्वत की ओर झुकाव होता है तो जातक यश की चाह रखने वाला होता है, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने की चाह रखने वाला होता है और ऐसा व्यक्ति अधिकारी होता है, उच्च पदस्थ होता है, श्रेष्ठ होता है और सफल व्यक्तित्व जो है आपका रहने वाला है। इस ओर जो है इशारा करती हुई आपकी उंगली दिखा रही हैं। धार्मिक प्रवृत्ति भी अच्छी खासी आपके जीवन में रहने वाली है और आप हिम्मती स्वभाव के व्यक्ति हैं, इस और भी जो है दिखाता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन थोड़ा चंद्रमा और शुक्र की वजह से मानसिक परेशानियों का बहुत ज़्यादा सामना आपको करना पड़ रहा है और इसकी वजह से पेट संबंधी परेशानी, मानसिक परेशानी और कॉन्फिडेंस लेवल में थोड़ा कमी रह सकती है, उलझन की परेशानी रह सकती है। वहीं आपका अंगूठा देखा जाए तो अंगूठा आपका जो है लचीला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज़ और दिखाई दे रही है कि आपकी जो भाग्य की लकीर है, पैसों की आपके पास कभी कमी नहीं रहेगी और पैंसठवें वर्ष से धन के क्षेत्र में जो है बृहस्पति का भी प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है और राहु की जो स्थिति है वो उच्चतम भाव में जाते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और एक बड़ा काम जो आपने सोचा हुआ है अपने जीवन में वो सत्तरवें वर्ष तक जो है पूरा होते हुए दिखाई दे रही है। और परिवार से संबंधित जो चिंता है वो कहीं ना कहीं उस चिंता का अंत होते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन चंद्रमा का और सीधी सीधी अगर हम बात करें तो भगवान शिव की और माँ पार्वती की आपको जो है आशीर्वाद की बहुत ज़रूरत है, उनकी पूजा प्रतिष्ठा करें। जीवन में जो नहीं पाया है वो सत्तरवें वर्ष में जो है निश्चित रूप से आप पाते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, ओल्ड एज होगी, आपको अचानक धन की भी प्राप्ति होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और सुंदरतम और एक अच्छा खासा व्यक्तित्व निखरता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपका हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। इसके बाद भी कुछ रहता है तो आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करें, मैं आपके क्वेश्चनों का आंसर निश्चित रूप से दूंगा। साथ में उपाय भेजना हो, उपाय करने की कोशिश करें। जब आप उपाय करेंगे तभी उसका जो है आपके जीवन काल में निश्चित रूप से फायदा होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।